नवरात्रि स्पेशल। तो जब भी आपको व्रत में मसालेदार या चटपटा खाने का मन करे तो आप ये मसालेदार मखाना बनाएं। Welcome to my Apsara kitchen. तो यहाँ पे सबसे पहले हम मखाना को रोस्ट करेंगे थोड़े से देसी घी के साथ। तो ब्रश की हेल्प से हल्का हल्का घी लगाने के बाद इसमें हम मखाने डालेंगे और मीडियम फ्लेम पे इसे हम रोस्ट करेंगे। चलाते रहें लगातार जिससे कि ये बराबर रोस्ट हो। अगर आपको इसे चेक करना है तो उसके लिए आप एक मखाने को ऐसे चेक कर सकते हैं। ये देखिए काफ़ी क्रंची सा ये टूटेगा। जब हमने इसे रोस्ट नहीं किया था तब ये काफ़ी सॉफ्ट था, तो इसे निकाल लेते हैं। अब आधा चम्मच देसी घी डाल के अब हम इसमें मूंगफली, बादाम और काजू को रोस्ट करेंगे। सबसे पहले आप यहाँ पे मूंगफली को रोस्ट करें क्योंकि ये थोड़ा ज़्यादा टाइम लेता है उन दोनों के मुकाबले। तो जब मूंगफली में हल्के हल्के क्रैक्स आने लग जाए तो हम यहाँ पे डालेंगे बादाम। बादाम को हम डालने के बाद इसे दो मिनट के लिए रोस्ट करेंगे। दो मिनट बाद ये अच्छे से रोस्ट हो जाएगा। लास्ट में हम यहाँ पे काजू डालेंगे क्योंकि काजू बहुत ही ज़्यादा जल्दी ये लाल हो जाता है। ये तीनों जब बराबर अच्छे से रोस्ट हो जाए तो हम इसमें लास्ट में डालेंगे मखाने। मखाने को ज़्यादा नहीं करना है, बस इसे अच्छे से मिक्स करें। ऊपर से डालेंगे हम इसमें कुछ मसाले, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। आप इसे नहीं खाते हैं व्रत में तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। आधा चम्मच व्रत वाले सेंधा नमक। अब इन दोनों को इसमें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं जब तक कि इसमें कलर ना आ जाए, क्योंकि हमने लाल मिर्च डाला था जिससे कि एक कलर आ जाएगा। तो ये देखिए एक कलर आ गया है। अब गैस को ऑफ कर देना और इसे ठंडा कर लेना है। अब से आपको जब भी व्रत में चटपटा मसालेदार खाने का मन करे तो आप ये ज़रूर बनाएं, क्योंकि ये बहुत ही इजी और कम टाइम में बन के तैयार होता है। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी ये वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, जिससे कि मेरी हर रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। रेसिपी अच्छी लगी हो तो फ्रेंड फैमिली में शेयर करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं।